Rajasthan में vidhansabhachunav को लेकर सभी राजनीतिक दल सक्रिय हो गए हैं और अपने अपने प्रचार अभियान में जुट गए हैं। नमस्कार, The Nagari News के खास कार्यक्रम चुनावी नगरी में आपका स्वागत है। मैं सिद्धिका मनोहर सोनी आपके साथ। पिछली कड़ी में हमने बात की थी कामा विधानसभा सीट की, आज बात करेंगे mahuwa विधानसभा सीट के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ के जातिगत समीकरण के बारे में। तो आपको बता दें, सीट पर लगभग दो लाख उन्नीस हजार पाँच सौ तिरासी मतदाता है जो अपने मत का प्रयोग करते हुए प्रत्याशी की हार जीत का फैसला करेंगे। Mahuwa विधानसभा seat S C S T reserve seat है, जो किसी भी प्रत्याशी की हार जीत का समीकरण बना भी सकती है तो बिगाड़ भी सकती है। इस सीट से congress और bjp दोनों पार्टियों ने अपने अपने उम्मीदवार की घोषणा कर दी है। bjp ने फिर से rajendrameena पर दाव खेला है, तो वहीं congress की ओर से omprakashhudla को मैदान में उतारा गया है। बता दें, दो हज़ार अठारह में हुए vidhansabhachunav में पार्टी ने omprakashhudla का टिकट काट दिया था, जिस वजह से omprakashhudla ने निर्दलीय चुनाव लड़ा और जीत भी हासिल की। वहीं अगर दो हज़ार अठारह में हुए vidhansabhachunav की बात करें तो आपको बता दें, उस समय सीट पर एक लाख निन्यानवे हजार चार सौ सत्ताईस मतदाता थे, जिन्होंने निर्दलीय उम्मीदवार omprakashhudla को इक्यावन हजार तीन सौ दस वोट देकर विधायक बना दिया था, जबकि भाजपा उम्मीदवार rajendrameena के खाते में इकतालीस हजार तीन सौ पच्चीस वोट आए थे और उन्हें नौ हजार नौ सौ पिचासी वोटों से हार का सामना करना पड़ा था। लेकिन इस बार mahuwa विधानसभा सीट के परिणाम किस पार्टी के पक्ष में होंगे, ये तो जनता ही तय करेगी। The Nagari News के खास कार्यक्रम चुनावी नगरी में अभी के लिए फिलहाल इतना ही। अगली कड़ी में बात करेंगे अगले विधानसभा क्षेत्र की। तब तक के लिए नमस्कार।